त्रिवेणी तट पर अकबर के किले में स्थित अक्षयवट को 300 वर्ष पुराना माना गया है। इसकी गोलाई 10 मीटर है। बहुत प्राचीन न भी जाए तो इस वृक्ष ने मुगल काल को तो देखा ही है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज पुराना इलाहाबाद में प्राचीन बरगद का पेड़ है। यह अकबर के किले में स्थित है। इस वट वृक्ष का ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व भी है। इसे लेकर तमाम किंवदंती भी जुड़ी हुई है। इससे लोगों की मान्यता और आस्था भी जुड़ी है। यहाँ हम आपको बता रहे हैं कि इस पौराणिक वट वृक्ष की क्या खासियत है, किस कारण लोगों की जुबां पर अक्षयवट का नाम रहता है कि प्रयागराज आने पर यहाँ जाने को मन करता है। पुराणों के अनुसार प्रलय के समय जब समूची पृथ्वी डूब जाती है तो वट का एक वृक्ष बच जाता है, वही अक्षयवट है। इसे सनातनी परंपरा का संवाहक भी कहा जाता है। इस वृक्ष ने गंगा की धारा को भी बढ़ते देखा है। मान्यता है कि जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव ने भी इस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त किया था। मुगल काल में जहांगीर ने इसे काटने का भी प्रयास किया। वजह थी इसके साथ जुड़ी आस्था। किला परिसर में ही कई और वट वृक्ष हैं जिनकी अपनी प्राचीनता है। पातालपुरी में स्थित वट वृक्ष भी कई सौ साल पुराना है। कुछ इतिहासकारों के अनुसार पातालपुरी का वट वृक्ष अधिक प्राचीन है। फिलहाल यहाँ स्थित सभी वट वृक्ष धार्मिक महत्व रखते हैं। मोक्ष के लिए इस पेड़ से लोग लगाते थे छलांग। अकबर ने इस तरह लगाई थी छह वर्ष पहले यहाँ संगम तट पर लगे माघ महीने में कल्पवासियों और श्रद्धालुओं का जमघट लगा हुआ है। पौराणिक कथाओं के अनुसार प्रयाग में स्नान के बाद जब तक अक्षय वट का पूजन एवं दर्शन नहीं हो तब तक लाभ नहीं मिलता है। मुगल सम्राट अकबर के किले के अंदर बने पातालपुरी मंदिर में स्थित अक्षय वट सबसे पुराना अक्षय वट और इससे जुड़े मिथ और मान्यताओं के बारे में बताने जा रहा है। अकबर के किले के अंदर बने पातालपुरी मंदिर में स्थित है अक्षय वट। यहाँ के पुजारी अत्रि मुनि गोस्वामी बताते हैं, पौराणिक कथाओं के अनुसार जब एक ऋषि ने भगवान नारायण से ईश्वरीय शक्ति दिखाने के लिए कहा था, तब उन्होंने क्षण भर के लिए पूरे संसार को जलमग्न कर दिया था। फिर इस पानी को गायब भी कर दिया था। इस दौरान जब सारी चीजें पानी में समा गई थी, तब अक्षय वट बरगद का पेड़ का ऊपरी भाग दिखाई दे रहा था। आज इस किले का इस्तेमाल भारतीय सेना द्वारा किया जा रहा है। जमीन के नीचे बने इस मंदिर में फेमस अक्षय वट है। इस किले में एक सरस्वती कूप भी बना है, जिसके बारे में कहा जाता है कि यहीं से सरस्वती नदी जाकर गंगा यमुना में मिलती थी। इसके बारे में कहा जाता है कि मुगलों ने इसे जला दिया था, क्योंकि पहले स्थानीय लोग इसकी पूजा करने के लिए किले में आते थे। पुजारी प्रयागनाथ गोस्वामी बताते हैं, भगवान राम और सीता ने वन जाते समय इस वट वृक्ष के नीचे तीन रात तक निवास किया था। अकबर के किले के अंदर स्थित पातालपुरी मंदिर में अक्षय वट के अलावा तैंतालीस देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित है।
इसमें ब्रह्मा जी द्वारा स्थापित वो शूल टंकेश्वर शिवलिंग भी है, जिस पर मुगल सम्राट अकबर की पत्नी जोधाबाई जलाभिषेक करती थी। शूल टंकेश्वर मंदिर में जलाभिषेक का जल सीधे अक्षय वट वृक्ष की जड़ में जाता है। वहां से जमीन के अंदर से होते हुए सीधे संगम में मिलता है। ऐसी मान्यता है कि अक्षय वट वृक्ष के नीचे से ही अदृश्य सरस्वती नदी भी बहती है। संगम स्नान के बाद अक्षय वट का दर्शन और पूजन यहाँ वंशवृद्धि से लेकर धन धान्य की संपूर्णता तक की मनौती पूर्ण होती है।